वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
आपका स्टडी फॉर civil services में। आज से हम एक नई सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जो कि UPPCS previous year mains paper के डिस्कशन से रिलेटेड होगी। ये सीरीज़ हमारी बाइलिंगुअल होगी, इसमें हम 2022 के जीएस के पेपर्स और उनके मॉडल आंसर डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं। ये हमारे कुछ पेड कोर्सेज हैं UPSC, BPSC, UPPSC, UPSSSC और ईपीएफओ के लिए। आप नीचे दिए गए नंबर्स पर संपर्क करके ये कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। तो देखिए, आंसर राइटिंग एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है मेंस क्वालिफिकेशन का। आपको पता है जितने अच्छे आपके आंसर्स होंगे उतना ही इफेक्टिव आपके मार्क्स होंगे मेंस में, जो कि आपको फाइनल सिलेक्शन में बहुत हेल्प करेंगे। तो आंसर जब अगर कभी भी आंसर राइटिंग की बात आती है, उत्तर लेखन की बात आती है, तो दिमाग में क्या आता है कि एक मॉडल, एक आइडियल आंसर कैसे लिखा जाए, वही उस आइडियल आंसर को कैसे लिखा जाए या कैसे अप्रोच किया जाए किसी क्वेश्चन को मेंस के, वही ये हम आज की सीरीज़ में डिस्कस करेंगे और एग्जाम्पल्स देते हुए। ठीक, तो सबसे पहले जो आंसर राइटिंग के फंडामेंटल्स होते हैं, उत्तर लेखन से जो जुड़ी हुई महत्वपूर्ण बातें होती हैं वो जानेंगे कि क्या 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 इंपॉर्टेंट टर्म्स, टर्मिनोलॉजीज होती है, टर्म्स एंड कॉन्सेप्ट होते हैं क्वेश्चन को अप्रोच करने के। ठीक, तो सबसे पहले होती है understanding the demand of the question. Question की डिमांड क्या है, प्रश्न में लिखित मुख्य शब्द क्या कहता है, क्या उसको कैसे समझा जाए कि क्या कहता है। जैसे कि डिस्क्राइब हो सकता है, ठीक, इवेल्युएट हो सकता है, एनालाइज हो सकता है, क्रिटिकली एनालाइज हो सकता है। ये सारे क्वेश्चन के कीवर्ड्स हैं। ठीक, ये सारे जो हैं आपके क्वेश्चन के कीवर्ड हैं जो बताते हैं कि क्वेश्चन को अप्रोच कैसे किया जाए। What is the demand of the question, question की डिमांड क्या है। अगर डिस्क्राइब बोल रहा है तो उस, उसको आ, उसका आंसर लिखने का तरीका डिफरेंट होगा, एनालाइज बोल रहा है तो उसका डिफरेंट होगा, क्रिटिकली एनालाइज बोल रहा है तो उसका डिफरेंस अलग अलग होगा। ठीक, ऐसा नहीं होगा कि डिस्क्राइब में भी आप वही चीज़ लिखेंगे, एनालाइज में भी आप वही चीज़ लिखें, क्रिटिकली एनालाइज में भी आप वही चीज़ लिखें, तो इससे आंसर की जो डिमांड है वो फुलफिल नहीं हो पाती, जो फिर आपको एक बेटर आंसर नहीं आ पाएगा, जिससे आपको मार्क्स कम मिलेंगे। स्टूडेंट्स मोस्टली क्वेश्चन की डिमांड समझ, समझे बिना ही आंसर कर देते हैं, जिससे उनके मेंस में कंसिस्टेंटली लो मार्क्स आते हैं, वो समझ भी नहीं पाते कि हमारे मार्क्स क्यों लो आ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन की डिमांड को समझा ही नहीं, क्वेश्चन ने पूछा क्या है वो उन्होंने बताया ही नहीं। जब उन्होंने वो नहीं एनालाइज किया, उसको जब उन्होंने इवेल्युएट नहीं किया, तो फिर वो प्रॉब्लमेटिक होता है। तो हमें यही बेसिकली समझना है कि क्वेश्चन की नीड क्या है। ठीक, फिर है, अब देखिए किसी भी एक आंसर को लिखने के लिए तीन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, इंट्रोडक्शन, बॉडी एंड कंक्लूजन। ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है, आप कहीं पे भी देखेंगे, कहीं पे भी पढ़ेंगे, कुछ भी देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन, ये एक, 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 एक आइडियल आंसर के तीन पार्ट्स होते हैं। इनको बिना एड्रेस किए हुए आप एक आइडियल आंसर, एक अच्छा आंसर, एक इफेक्टिव आंसर नहीं लिख सकते। ठीक, इंट्रोडक्शन क्या होता है? इंट्रोडक्शन में आपको समझना रहता है कि क्वेश्चन का कीवर्ड क्या है। ठीक, कीवर्ड क्या है, हमारा जो उत्तर लेखन है उसका जो केंद्र बिंदु होना चाहिए, सेंट्रल पॉइंट है, वो क्या होगा। जैसे आपसे पूछा है कि what is globalisation, what are its impact on Indian society, ठीक। तो इसमें, इसमें कीवर्ड क्या था आपका, ग्लोबलाइजेशन क्या है, तो ग्लोबलाइजेशन। तो हमेशा इंट्रोडक्शन में देखना चाहिए कि जो कीवर्ड पूछा हो उसी से रिलेटेड इंट्रोडक्शन होना चाहिए, ठीक। जैसे अब, अब आपसे पूछा है कि व्हाट इज़ ग्लोबलाइजेशन, तो आप ग्लोबलाइजेशन की डेफिनेशन लिखेंगे, फिर उसके सेकंड पार्ट में आप इम्पैक्ट्स बताएंगे इंडियन सोसाइटी पर, फिर एक कंक्लूजन बताएंगे। तो ये एक जनरल सा फॉर्मेट होगा क्वेश्चन को अप्रोच करने के लिए। कभी-कभी ऐसा होता है कि इंट्रोडक्शन में डेफिनेशन लिखने के लिए नहीं मिलती, या फिर आपके पास कोई सी डेफिनेशन हार्ड एंड फास्ट रहती नहीं है कि क्या डिफाइन करें, तो उन, इन दैट केस आप उसमें उससे रिलेटेड कोई छोटी सी मतलब और उससे रिलेटेड कोई छोटी सी ये, जैसे कहा जा सकता है कि कोई एक उसका कॉन्सेप्ट बता दें, या फिर आप कोई फ्लो वो बता दें, डेटा एनालाइज कर दें, जैसे एनसीआरबी की रिपोर्ट है, मान लीजिए क्राइम से कोई रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है तो उसमें आप एनसीआरबी की डिटेल रिपोर्ट कोट कर सकते हैं, डेमोग्राफी से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन पूछा है तो एनएसओ से रिलेटेड आप डाटा कोट कर सकते हैं, तो डाटा भी कोट कर सकते हैं, डेफिनेशन भी लिख सकते हैं। और ये आपको ध्यान रखना होगा कि आपका इंट्रोडक्शन जो होना चाहिए वो क्रिस्प होना चाहिए, शॉर्ट होना चाहिए, विथ एग्जाम्पल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने बहुत बड़ा आप इंट्रोडक्शन लिख दिया तो उससे क्या होता है फिर जो मेन आंसर जो इफेक्टिव जो आपको लिखना रहता है वो फिर उसमें वर्ड लिमिट शॉर्ट हो जाती है और वहीं आपका जो है वो बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है। तो कोशिश हमें ये करनी है कि इंट्रोडक्शन हमेशा क्रिस्प हो। अगर आपसे 125 वर्ड का आंसर एड्रेस करने के लिए कहा है तो उसका वन टेंथ मान के चलिए 12 से 13 वर्ड का आपका इंट्रोडक्शन होना चाहिए, बहुत ज़्यादा 15 वर्ड हो सकता है। अगर कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको कोशिश करनी चाहिए कि इसके अराउंड आपका इंट्रोडक्शन रिवॉल्व करे, ठीक। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपका इंट्रोडक्शन हो गया। बॉडी में हम क्या लिखते हैं, सब्जेक्ट मैटर जो होता है आंसर का, उसमें हम लिखते हैं बेसिकली पूछा क्या हुआ है, ठीक। जैसे आप पूछा हुआ था कि व्हाट इज़ ग्लोबलाइजेशन, तो हमने इंट्रोडक्शन में बता दिया। फिर what are its impact on Indian society, Indian society पर उसका क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, तो फिर वो आपको बताना पड़ेगा कि इंडियन सोसाइटी पे impact, social impact, political impact, religious impact, cultural impact और ढेर सारे जितने इंपैक्ट है वो आपको एड्रेस करना पड़ेगा। ये आपका हो गया सब्जेक्ट मैटर बॉडी के पार्ट का जो हिस्सा है, ठीक। जैसे इसमें देखा जा सकता है कि जैसे फैक्ट्स, रिपोर्ट, जजमेंट्स, मैप, ये सब कोट किए जा सकते हैं। किसी भी जो जितनी जितनी भी आपको मतलब इनोवेशन करनी है वो सब्जेक्ट मतलब आंसर के बॉडी वाले पार्ट में ही करनी होती है। इंट्रोडक्शन में आप नहीं डेफिनेट डायग्राम बना देंगे इंट्रोडक्शन, ये नहीं, कभी कभी भी ऐसा मत करिए इंट्रोडक्शन में डायग्राम बनाने का, ये कॉन्सेप्ट नहीं होता। जितनी भी हमें इनोवेशन करनी होती है वो हम आंसर के मेन पार्ट में, बॉडी वाले पार्ट में करते हैं, ठीक। और फिर होता है आपका फाइनल पार्ट जो होता है कंक्लूजन। और कंक्लूजन जो होता है आपको पता होगा हमेशा पॉजिटिव नोट पे होता है, एक बैलेंस्ड अप्रोच दिखाना चाहिए आपका। जैसे मान लीजिए पूछा हुआ है कि what is globalisation, what are its impact on Indian society, तो जब आप इसका कंक्लूजन लिखेंगे तो आप ये भी बताएंगे कि although there are some challenges related to globalisation, glo-, वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण से रिलेटेड कुछ चैलेंजेस हैं, लेकिन इन्हें धीरे धीरे अप्रोच करके रिजॉल्व किया जा सकता है, जो कि एक बेटर एंड की तरफ ह्यूमन सोसाइटी को ले जाएगा। ऐसा एक कंक्लूजन होना चाहिए। कंक्लूजन हमेशा पॉजिटिव नोट पर ड्रॉ करना चाहिए, ये नहीं ग्लोबलाइजेशन बहुत ख़राब है, इससे बहुत नुकसान हो रहा है, इससे ये हो रहा है, उससे वो हो रहा है, तो वो हो जाएगा कि फिर आपने क्या सुझाव दिया। देखिए आप इस तरीके से सोचिए कि आप एक सब पब्लिक सर्विस का एग्जाम दे रहे हैं, जब आप सिविल सर्वेंट बनेंगे तो आप पॉलिसी फॉर्मुलेशन में हेल्प करेंगे। तो पॉलिसीज हमेशा पॉजिटिव ओरिएंटेशन की तरफ होनी चाहिए, नेगेटिव ओरिएंटेशन की तरफ नहीं होनी चाहिए। हमेशा सब्जेक्ट ग्रुप को टारगेट करके उनके जीवन में आधारभूत बदलाव लाने को ही हम जो है civil services सिविल सर्वेंट का काम होता है। तो हमें आंसर को भी उसी तरीके से अप्रोच करना चाहिए कि हमेशा कंक्लूजन जो है पॉजिटिव लेवल पर ड्रॉ होता है। आगे चलें, मेरे ख्याल से आपको ये समझा समझ आ गया होगा कि आंसर एक किस तरीके से अप्रोच किया जाए। आंसर राइटिंग के कुछ फंडामेंटल्स होते हैं, कुछ लड़कों स्टूडेंट्स के कुछ चैलेंजेस होते हैं। इसमें उनका एक बेसिक क्वेश्चन ये होता है कि आंसर को बुलेट फॉर्म में लिखें कि पैराग्राफ फॉर्म में लिखें। तो देखिए, आंसर की डिमांड के हिसाब से, क्वेश्चन की डिमांड के हिसाब से आप एड्रेस कीजिए। अगर वो कम्प्रिहेंसिव है तो उसको आप क्या कहते हैं पैराग्राफ फॉर्म में लिख सकते हैं, और अगर डायरेक्ट पूछा हुआ है तो उसको बुलेट फॉर्म में लिखिए। कोशिश कीजिए कि आंसर मिक्स्ड फॉर्मेट में लिखिए, जहाँ पे बुलेट की ज़रूरत हो वहाँ बुलेट पॉइंट लिखें, जहाँ पे आपका पैराग्राफ अप्रोच का ज़रूरत हो वहाँ पैराग्राफ लिखिए। इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। कोशिश कीजिए कि बुलेट पॉइंट्स में लिखिए, उससे आंसर आपको मोर इफेक्टिव लगता है, ज़्यादा चीज़ें आप कम स्पेस में दर्शा सकते हैं। तो एक, एक एग्जामिनर के माइंड में जाती है कि हाँ स्टूडेंट ने क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से एड्रेस किया हुआ है। ठीक, अब हम सेक्शन ए शुरू कर रहे हैं जिसमें आपके 125 मार्क्स वाले क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, previous year question paper GS paper 1 2020 के। ठीक, इनके मॉडल आंसर्स कैसे होने चाहिए वो। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है आपका, describe the salient features of Mauryan art and architecture. अब इसमें देखिए हम क्या करेंगे, पहले हम वो अप्रोच आप लेके आइए जो मैंने आपको पहले पेज पे बताया था कि इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन। ठीक, ये वाला अप्रोच लेके आइए। अब कीवर्ड आप पहचानिए, इसमें क्या है कीवर्ड। तो डिस्क्राइब जो है वो क्वेश्चन का कीवर्ड है, हमें डिस्क्राइब करना है। ठीक, हमें इसका वर्णन करना है, और उसके बाद क्या वर्णन करना है, salient features of Mauryan art and architecture. ठीक, मौर्य कला के जो हैं आपके प्रमुख विशेषताएं, मौर्य मौर्यकालीन कला और उनके स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करना है हमें, यहाँ पे सैलिएंट फीचर्स बताने हैं। तो अब आपको आपके माइंड में देना चाहिए कि हमें डिस्क्राइब भी करना है, ठीक, और हमें क्या डिस्क्राइब करना है, salient features of Mauryan art and architecture. तो उस हिसाब से आपका क्वेश्चन का अप्रोच होना चाहिए। एक उन्होंने जनरल बताया, जैसे कीवर्ड ऑफ द क्वेश्चन क्या है, डिस्क्राइब। आंसर राइटिंग अप्रोच क्या होना चाहिए आपका, start your answer by mentioning about Shraman tradition and outlining their origin in India. अब इसमें आप शर्मन ट्रेडिशन के बारे में बता सकते हैं कि उनके बैकग्राउंड में कैसे बुद्धिज्म एंड जैनिज्म का ओरिजिन हुआ। फिर उसके बाद पॉइंट बाय पॉइंट आप ये बता सकते हैं कि उसमें क्या क्या कंपोनेंट है बुद्धिज्म आर्ट एंड आर्किटेक्चर में। फिर एक कंक्लूजन ड्रॉ करेंगे। देखिए हमारा यहाँ जो आपको आंसर बताने का जो मेजर ये है उद्देश्य ये है कि आप इसी के अराउंड जो है बैलेंस आंसर लिखें। ज़रूरी नहीं कि आप यही आंसर लिखें, आपका आंसर इसी के अराउंड रिवॉल्व करना चाहिए, मतलब एक तरीके से इस तरीके से वो बैलेंस होना चाहिए जहाँ पे हर एक पार्ट ऑफ आंसर का एड्रेस करें, ऐसा ना हो कोई पार्ट छूट जाए। ठीक, तो ये क्वेश्चन कैसे एड्रेस किया हुआ है ये देखिए। तो अब इसमें बताया है कि major changes were made to the religious and social structure of northern region of India with the arrival of Buddhism and Jainism as a part of Shraman tradition in opposition to the varna and jati systems of Hindu faith. Hindu धर्म की वर्ण और जाति व्यवस्था के विरोध में श्रमण परंपरा के एक हिस्से के रूप में बौद्ध धर्म और जैन धर्म के आगमन के साथ भारत के उत्तरी क्षेत्र की धार्मिक और सामाजिक संरचना में बड़े बदलाव हुआ है। अब इसे इसने इंट्रोडक्शन दिया है, कैसे इन्होंने श्रमण ट्रेडिशन से लिंक कर दिया है और उन्होंने बताया है कि श्रमण ट्रेडिशन का ओरिजिन से ही, अ, मतलब बुद्धिज्म और जैनिज्म का ओरिजिन हुआ, कैसे ब्राह्मणवाद के अपवाद में, ब्राह्मणवाद के अपोजिशन में जो है वो जो आपका बुद्धिज्म एंड जैनिज्म का ओरिजिनेशन होना होता है। उसके बाद बताया है कि जैसे कि ब्राह्मण जो मतलब, अ, थे वो सेक्रीफाइसेस पे उन्होंने सेक्रीफाइस प्रमोट की, लेकिन जब सेक्रीफाइस प्रमोट कर दी तो ट्रेड नहीं हो पा रहा था, और ट्रेड नहीं हो पा रहा था तो एक वर्ण जो है वैश्य वो जो है वो इफेक्ट हो रहा था। तो लेकिन जो क्षत्रिय किंग आए उन्होंने क्या कहते हैं कि इन लोगों को पेट्रोनेज दिया, जितने भी आपके जो व्यापारी वर्ग है उनको पेट्रोनेज दिया। उनके पेट्रोनेज देने से ऐसा हुआ कि ट्रेड एंड ट्रेड फ्लरिश करने लगा। जब ट्रेड फ्लरिश करता है, इकॉनमी फ्लरिश करती है, तो आपका जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर भी फ्लरिश करता है। ये हमेशा इतिहास का नियम है कि जब आपकी इकोनॉमी फ्लरिश करेगी तभी आर्ट एंड आर्किटेक्चर आएगा। भाई जब खा पी लेंगे तभी तो सजावट सज्जा करेंगे, जब खा ही नहीं पी पाएँगे तो आप सजावट सज्जा कैसे करेंगे? तो वही बात है, ठीक। तो ये आपको बता रहा है। तो इससे हमें पता चला कि जनरल इंट्रोडक्शन ये लिखा जा सकता है, ये लिखा जा सकता है, आपका इंट्रोडक्शन डिफरेंट भी हो सकता है, लेकिन जो जनरल इंट्रोडक्शन है वो ये लिखा जा सकता है। फिर अब क्या है, the following are the examples of Mauryan art. अब जो आगे की चीज़ें हैं वो मौर्यन आर्ट के एग्जाम्पल्स हैं। जैसे सबसे पहले कोर्ट आर्ट, ठीक। कोर्ट आर्ट में क्या क्या आता है? Palaces, pillars and stupas. Court कला में महल, खंभे और स्तूप। स्तूप के बारे में तो जानते ही होंगे आप। और फिर दूसरा है पॉपुलर आर्ट। पॉपुलर आर्ट में क्या है? लोकप्रिय कला। लोकप्रिय कला मतलब लोग लोग को, लोगों को प्रिय, लोकप्रिय, ठीक। तो लोगों को प्रिय जैसे गुफा, मिट्टी के बर्तन, मूर्तियाँ, केव्स, पॉटरी, स्कल्पचर्स जो डेली यूज़ में आ रही हूँ, डेली रूटीन में दिख रही हूँ, वो आपके पॉपुलर आर्ट है। अब पैलेसेस, पैलेसेस में देखिए जैसे हमें पता है कि मौर्यकालीन में जो पैलेसेस थे वुडन आर्किटेक्चर थे, वुड से बनाए जाते थे। अशोक का जो फोर्ट है, ये सारी चीज़ें हैं, वो किससे बनते थे? वुड से। तो वुड एक इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, आपको पता रहना चाहिए। आपने मान लीजिए आंसर में लिख दिया सैंड स्टोन से बनाया जाता था, तो फिर वो तो आपका आंसर का सेंस गलत हो जाएगा ना। तो आपको पता होना चाहिए कि वुडन आर्किटेक्चर जो था वो उस मौर्यन आर्किटेक्चर में एक प्रमुख एग्जाम्पल था। तो the Ashoka palace in Kumrahar was three four storey wooden building with centre tall centre pillar. अब दूसरा देखिए यहाँ पे हमें वर्ड मिल रहा है टॉल सेंट्रल पिलर। तो टॉल सेंट्रल पिलर मतलब एक लंबा पिलर हुआ करता है, जैसे कि सारनाथ पिलर इंस्क्रिप्शन है ना हमारा, सेम टू सेम उसी की बात किया हुआ है इसमें। तो वो भी एक इनका एग्जाम्पल था, ठीक। अब पिलर्स के बारे में बताया, पिलर्स कैसे थे? रेड सैंड स्टोन से बनाए जाते थे, वाइट सैंड स्टोन से बनाए जाते थे, चुनार सैंड स्टोन का प्रयोग किया जाता था, ठीक। उसमें अब पिलर का एग्जाम्पल बताइए, पिलर में क्या क्या था? सिंबल ऑफ एनिमल, एक जानवर का सिंबल देखने के लिए मिलता था। Round rectangular basis of abacus, abacus मतलब एक इन्वर्टेड लोटस की तरह था, उल्टा लोटस जो बनाया गया था। अगर जब आप कभी भी सारनाथ पिलर को देखेंगे ध्यान से तो उसमें आपको सारी चीज़ जो माइन्यूट डिटेल्स इसमें बताया हुआ है वो देखने के लिए मिलेंगी। कैपिटल और फिर शेफ्ट, जो लंबा जो हिस्सा था शेफ्ट उसे कहते थे, ठीक। इंस्क्रिप्शन जो थी उस पर मतलब नक्काशियाँ की गई थी, पत्थर से इंस्क्रिप्शन लिखे गए थे।
तो ये सारी चीज़ें बता रहा है। और उस पर कैपिटल के फिगर पे क्या क्या था, बुल, लायन, मतलब कौन कौन से जानवर थे उसके ऊपर ये, ये बताया हुआ है। तो देख रहे हैं मतलब बॉडी पार्ट कैसे एड्रेस किया जा रहा है। यही अप्रोच रखिए कि एग्जाम्पल्स के साथ छोटे छोटे पॉइंट्स लेके बॉडी को अप्रोच कीजिए। यही एक बेस्ट तरीका होता है आंसर लिखने का। जैसे देखिए ये आपका एग्जाम्पल है, ये डायग्राम बनाया हुआ है ना इन्वर्टेड लोटस का, अबैकस, उसके ऊपर शेर खड़े हैं, बुल है, तो ये सारी चीज़ें, ये शाफ्ट है लंबा वाला जो पिलर की तरह दिखता है। The most significant pillar is the lion capital, यही बता रहा है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट पिलर इंस्क्रिप्शन, अब आपको एग्जाम्पल भी देना है तो कैसे, जो आपका सारनाथ पिलर इंस्क्रिप्शन धर्मचक्र प्रवर्तन दिखा रहा है, ठीक। इंस्क्रिप्शन जो थी वो खरोष्टी लिपि में लिखी जाती थी, जो कि राइट से लेफ्ट लिखी जाती थी। तो ये भी देखिए कीवर्ड आपका हुआ खरोष्टी लिपि। देखिए यही सब चीज़ें पहचानिए, एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता है कि आप हर एक चीज़ को तुरंत तुरंत एड्रेस कर दें, तो आपको हर एक आंसर मतलब माइंड में एक चीज़ें प्रिपेयर रहनी चाहिए हर एक टॉपिक के बारे में। तो ये आगे मैं आपको बताऊंगा अभी किस तरीके से किया जाता है। और कुछ एग्जाम्पल अगर हम देखें तो जैसे रामपुरा, बसारा बखीरा, लौरिया नंदनगढ़, संसिका, ये सब आपके पिलर इंस्क्रिप्शन के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है आपका स्तूपा। स्तूपा में आप देखिए, स्तूपा तो आपको पता है अर्धचंद्राकार सेमी हेमिस्फेयरल होते थे, ठीक। दो तरीके के चैत्य विहार, विहार में जो मॉन्क्स रहते थे, चैत्य में जो पूजा होती थी, ठीक, ये आपको मालूम था। और उसमें कई तरीके के स्तूप, जैसे सांची का स्तूप है जो बहुत फेमस है, तो उसकी डिज़ाइन कैसे थी, एम्बुलेटरी पासेज वे क्या होता है, मतलब प्रदक्षिणा पथ जिसके घूम अराउंड घूमते थे, तोरण क्या क्या थी, बाउंड्री वॉल्स कैसी थी, किस चीज़ से बना हुआ, तो यही सब जब आपसे सेलेक्ट फीचर्स ऑफ आर्ट आर्किटेक्चर पूछे तो यही सारी चीज़ें बतानी है ना आपको कि ये सब चीज़ें उसमें थी, ये ये चीज़ें थी, उसके एग्जाम्पल दे रहे हैं, ठीक। उस पर जातका स्टोरीज से नैरेट, मतलब जातका स्टोरीज के बारे में नैरेट किया गया था जब तोरण पे डिज़ाइन डिज़ाइन पे, तो यही सारी चीज़ें इसमें बता रहा है। उस स्तूपा का स्ट्रक्चर कैसा होता था, सिलेंड्रिकल शेप है, प्लास्टर से बनाया जाता था, वुडन स्कल्पचर्स भी थे, ये होते थे। तो ये सारी चीज़ें इसमें बताया इस स्तूपा के संरचना इतने बहुत डीप नहीं, क्योंकि हमारा मॉडल आंसर है तो हम आपको एक एक पार्ट चाहिए बता रहे हैं कि आंसर कैसे लिखना था। बाकी अप्रोच करने का तरीका खुद का आपका होना चाहिए, लेकिन आ, हमेशा ये ध्यान रखिए इंट्रो बॉडी कंक्लूजन वाला कॉन्सेप्ट। ये देखिए आपको, जैसे आपका ये स्तूपा बनाया गया था, इसमें क्या है आपका तोरण है, ठीक, एम्बुलेटरी पैसेज वे है जो प्रदक्षिणा पर छत्र है, यष्टि हर्मिका और ये ईस्ट तोरण, ये सब डोरवेज हैं जितने भी हैं। तो यही सारी चीज़ें आपको बता के डायग्राम बना देंगे तो आपका आंसर बहुत इफेक्टिव हो जाएगा, मार्क्स अच्छे गेन हो जाएंगे, तो ये भी ध्यान रखिएगा हमेशा। अब नेक्स्ट है लोकप्रिय कला, पॉपुलर आर्ट। उसमें सबसे पहले आता है केव आर्किटेक्चर। केव मतलब गुफाएं, पत्थरों को काट के गुफाएं बनती थी, ठीक, तो वो सब चीज़ें जो है architecture in the rock cut cave began to develop at this time, मतलब रॉक कट केव आर्किटेक्चर जो इसी समय मौर्यकालीन के समय बनाया जाता था, ठीक। Vihar were typically build in caves, caves के अंदर विहार बनाए जाते थे, जिसके अंदर मॉन्क्स रहते थे, जो भिक्षुक रहते थे, बौद्धिस्ट भिक्षुक, वो सब। एग्जाम्पल बताया जैसे नागार्जुनी केव, फिर लोमस ऋषि केव, ठीक, बारबरा हिल में आजीविका सेक्ट है Lomas Rishi cave erected for them, Ajivika sect के लिए लोमस ऋषि केव बनाई गई थी, ठीक। राजगीर, वैशाली, कपिलवस्तु, अलकामा, रामग्रामा, कुशीनगर, पावा, पिपलीवन, अवंती, गांधार, इसमें सिग्निफिकेंट लोकेशंस पे आपको केव्स देखने के लिए मिल जाएंगे। तो क्या बताया था पहले केव आर्किटेक्चर के बाद दो लाइन बताई, फिर उसका एग्जाम्पल बता दिया, यही तरीका होता है।
नेक्स्ट है आपका स्कल्पचर्स। स्कल्पचर्स कैसे थे, मूर्तियाँ, वो आपके जैसे प-, पटना, विदिशा, मथुरा में यक्ष और यक्षिणी की मूर्ति, यक्ष और यक्षिणी की मूर्तियाँ आपको मिल जाएंगी, ठीक। फिर तीर्थंकर्स की मूर्तियाँ मिल जाएंगी जैन आर्किटेक्चर में। फिर अब पॉटरी, पॉटरी जो है वहाँ की सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन किसी भी सोसाइटी की दर्शाता था कि वहाँ की सामाजिक आर्थिक संर-, संरचना कैसी थी। तो वो सो-, पॉटरी यहाँ पे कौन सी पाई जाती है, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, काले कलर का रहता था, उसको पॉलिश कर दिया जाता था, ठीक, northern black polished ware. Typically they were utilised as luxuries, luxury की तरह यूज़ किया जाता था। It has been said to be pottery at highest level, यहाँ की पॉटरी को जो हाईएस्ट लेवल पर रखा गया था। अब देखिए जैसे हमने पूरा ये क्वेश्चन डिस्कस किया, इसमें आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरीके से हमने क्वेश्चन को अप्रोच किया, क्या क्या तरीका रहा हमारा अप्रोच करने का और कैसे। अब, अब जैसे इसमें कंक्लूजन ड्रॉ नहीं किया है, आ, मतलब क्योंकि देखिए जो इस-, बहुत स्टैटिक पार्ट होता है उसमें कंक्लूजन कभी-कभी हल्की मिसिंग आपको लगेंगी, लेकिन आप इसमें कंक्लूजन लिख सकते हैं कि मतलब बुद्धिस्ट आर्ट एंड आर्किटेक्चर जो है उसने एक बैकग्राउंड प्रोवाइड किया आगे की सिविलाइजेशन को इस्टेब्लिश होने में, तो ये एक आपका पॉजिटिव कंक्लूजन हो जाएगा, ठीक। तो इस तरीके से आप कंक्लूजन लिखेंगे तो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, throw light on the nature of the of Renaissance in Uttar Pradesh in nineteen century. उन्नीसवीं सदी के उत्तर प्रदेश में पुनर्जागरण के स्वरूप पर प्रकाश डालिए। अब ये क्या है, पहले तो आपको थ्रो लाइट बोला है, ठीक, तो इसमें एक कीवर्ड क्वेश्चन का हो गया थ्रो लाइट, ठीक। नहीं, किस चीज़ किस पे शो करना है, नेचर ऑफ रेनेसा, पुनर्जागरण के स्वरूप पे, उत्तर प्रदेश के पुनर्जागरण के स्वरूप पे उन्नीसवीं सेंचुरी में। तो अब इससे कीवर्ड आंसर का निकालने, उत्तर प्रदेश के पुनर्जागरण के स्वरूप उन्नीसवीं सदी के उसको डिफाइन करना है हमें, ठीक। तो इसमें थ्रो लाइट है, आंसर राइटिंग अप्रोच क्या है, रेनेसा के बारे में आप उत्तर प्रदेश के बताइए, और उसके बाद फिर टीप में चीज़ें आप बॉडी पार्ट में लिखिए ट्रांसफॉर्मेटिव। अब जैसे इसमें बताया कि Uttar Pradesh was one of the hotbed for ongoing Renaissance in nineteen century in India. Uttar Pradesh में भारत में उन्नीसवीं सदी शताब्दी में चले रहे पुनर्जागरण के लिए सबसे प्रभावी क्षेत्रों में से एक था। पुनर्जागरण मतलब समझते हैं ना, आपने अगर वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ी है तो वहाँ पुनर्जागरण एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है रेनेसा यूरोपियन सिविलाइजेशन में, ठीक। It witnessed many social religious reforms as well as increased emphasis on scientific knowledge and temper. अब रेनेसा का मतलब ये होता है कि साइंटिफिक नॉलेज और टेम्परामेंट डेवलप हो जाए। तो उत्तर प्रदेश में भी सेम चीज़ें देखने को मिली, सामाजिक धार्मिक सुधारों के साथ वैज्ञानिक जो है वो क्या कहते हैं गति, मतलब वैज्ञानिक चीज़ों में भी ज्ञान और स्वभाव में जोर दिया गया, ठीक। फिर रिफॉर्म्स देखे गए, मॉडर्नाइजेशन देखी गई और क्या कहते हैं कि मूवमेंट्स को और जो ग्लोबल लेवल पे मूवमेंट्स हो रही थी उसके साथ ओरिएंट करने की कोशिश भी की गई, ठीक। These movements effectively put an end to India's isolation from the rest of the world in terms of culture and thought. मतलब पहले दुनिया सोचती थी कि भारत जो है बहुत पिछड़ा है, लेकिन जब ऐसी पुनर्जागरण वाली मूवमेंट्स आई तो उसने भारत से अपनी कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश की, वर्ल्ड ने अपनी कनेक्टिविटी भारत से इस्टेब्लिश करने में सहायता की इन मूवमेंट, ठीक। The cultural and ideological conflict played a significant role in the development of Indian nationalism. क्या क्या चीज़ें, कल्चरल और आइडियोलॉजिकल चीज़ें, ठीक।
थी आपकी, ये क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती थी इंडिया की नेशनलिज्म को स्ट्रेंथन करने में, मजबूत बनाने में, ठीक, और कॉलोनियल चीज़ों को चैलेंज करने में, ठीक, और आइडियोलॉजिकल जो एक मतलब आइडियोलॉजी बन गई थी उसको भी चैलेंज करने के लिए, ठीक। इसे सांस्कृतिक और वैचारिक संघर्ष ने भारतीय राष्ट्रवाद के विकास और औपनिवेशिक संस्कृति और वैचारिक आधिपत्य को चुनौती देने के लिए देश की इच्छा को मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो ये आपको बताया है, ठीक। अब जैसे अब इसमें आप समझ रहे हो कि अरे सर इतना बड़ा इंट्रोडक्शन हो गया तो कैसे होगा सही, तो आपने तो बताया था 125 वर्ड में लिखना है। तो अब जैसे आपसे पूछा है in nature of Renaissance in Uttar Pradesh, तो आपको जनरल इंट्रोडक्शन रेनेसा के बारे में देना पड़ेगा और उत्तर प्रदेश में उसका नेचर कैसा रहा है, ये जनरल इंट्रोडक्शन में आपको आना ही आना है, तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक, इसको समझना पड़ेगा आपको। अब जैसे अब मेजर रेनेसा मूवमेंट जो थी उसका एग्जांपल आपने दिया, जैसे अलीगढ़ मूवमेंट हो गया, किसने स्टार्ट की थी? सर सैयद अहमद खान ने स्टैब्लिश की थी, ठीक। उन्होंने मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटेड कॉलेज की स्थापना की, जिसे बाद में जाके अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का नाम दिया गया, ठीक। तो ये पहला हो गया आपका अलीगढ़ मूवमेंट। सेकंड आपका हो गया देवबंद मूवमेंट जो सहारनपुर में चली थी, ठीक। ऑर्थोडॉक्स ब्रांच थी मुस्लिम उलेमा की देवबंद मूवमेंट, ये रिवाइवलिस्ट मूवमेंट थी, ठीक, जो कि with dual goals of preserving the spirit of war against foreign government and disseminating clear teaching of Quran. इसका मेजर रोल ये था कि कुरान की जो टीचिंग्स को स्प्रेड कर सके, फैला सके और बहुत सी जगहों पर, ठीक। और उसके बाद आपका इसके मतलब जो रिलीजियस लीडर थे वो थे मोहम्मद कासिम नानोतवी। तो देखिए बता क्या रहा है, जैसे आपने थोड़ा लाइट ऑन क्या कहते हैं आपका रेनेसा ऑफ उत्तर प्रदेश पे बोला था क्वेश्चन, तो उसका हमने इंट्रोडक्शन दिया रेनेसा के बारे में, उत्तर प्रदेश के बारे में, उसके बाद हम एक एक मूवमेंट्स को धीरे धीरे विस्तार से बता रहे हैं। अब इसको आप चाहे आप पैराग्राफ फॉर्मेट में लिखिए चाहे पॉइंट फॉर्मेट में लिखिए, ये आपकी मर्जी है, ठीक, जितने अच्छे से आप एक्सप्रेस कर सकें। अब देवबंद स्कूल के बारे में बताया कि इंडियन नेशनल कांग्रेस को सपोर्ट कर, क्रिएशन को सपोर्ट कर, मतलब supported the creation of Indian National Congress in nineteen eighteen eighty eight, issued fatwa denouncing Syed Ahmad. जो सैयद अहमद खान जो थे रिफॉर्मिस्ट थे, और ये जो रिवाइवलिस्ट होते हैं वो बदलाव नहीं चाहते, रिफॉर्मिस्ट बदलाव चाहते, तो उन्होंने इन लोगों ने सैयद अहमद खान के खिलाफ फतवा भी जारी किया था। फिर थियोसॉफिकल मूवमेंट क्या थी, एनी बेसेंट ने इस्टेब्लिश की थी, ठीक, मतलब एनी बेसेंट के साथ और दो लोगों ने इस्टेब्लिश की थी इसको। ये थियोसॉफिकल मूवमेंट थी, इंडियन कल्चर्स के बारे में स्टडी करती थी, उन्हें प्रमोट करती थी। देखिए पॉइंट पॉइंट आप समझिए, देखिए हेडिंग, उसके बाद फिर क्या लिखा उसके बारे में बताया, तो ऐसे आपको एड्रेस करना है, ठीक। अब ये बता रहा है आपका थियोसॉफिकल सोसाइटी की हिंदू की डॉक्ट्रिन्स का, मतलब हिंदू डॉक्ट्रिन्स को ही उसी में इंप्रूवमेंट लाने की कोशिश की, उसमें रिफॉर्म्स लाने की कोशिश की, और बाद में एनी बेसेंट इसकी संचालक बन गई। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताया, जैसे कि इंडिया इंडियन रेनेसा क्या है, भारतीय पुनर्जागरण। तो इस समय क्या कहते हैं, during this time period Indians mostly focused on social and cultural preparation for involvement in more progressive radical and political programmes. इस अवधि के दौरान भारतीयों की अधिक प्रगतिशील कट्टरपंथी और राजनीतिक कार्यक्रमों में शामिल होने के लिए सामाजिक और सांस्कृतिक तैयारी पर ध्यान केंद्रित किया गया। अब रेनेसा तो यूनिवर्सल है, रेनेसा मतलब ही चेंज होता है समाज के मानसिक और आर्थिक प्रवृत्तियों में, तो अगर इंडिया से जोड़ दिया गया तो इंडिया के उसमें पर्सपेक्टिव में आप ले लीजिए तो यही बेसिकली होता है। फिर उनकी सोशोलॉजिकल थियोलॉजिकल रिवॉल्यूशंस क्या थी और, और बहुत सी चीज़ें जितनी भी आती हैं आपकी।
The social and theological revolution that preceded the political conflict known as Renaissance are viewed as prerequisite for the emergence of नवीन। अभी बता रहे राष्ट्रवाद के उद्भव में रेनेसां ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। लोगों ने लिटरेचर पढ़ना शुरू किया, लिटरेचर से उनको और जागरूकता आई, जागरूकता से उन्होंने राष्ट्रवाद का निर्माण किया, राष्ट्रवाद से उन्होंने पूरे समाज का एक अच्छे समाज का निर्माण किया, एक उत्तरदायी समाज का निर्माण किया। तो वही ये बता रहा है, ठीक। The Renaissance exemplified the earliest efforts to redeem India from a state of all around degeneration and to disseminate this spirit of rebirth and revitalization from one aspect of national life to next. तो इसने मतलब क्या किया कि राष्ट्रवाद का पुनर्जागरण किया अनिवार्य रूप से, और जो समाज में कुरीतियाँ हैं उसे हटाने की कोशिश की, ठीक। तो ये पूरा आपका इंडियन रेनेसां के बारे में हो गया। ये है आपका, अ, कुछ इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। और जैसे कि the social reform movement fostered a favourable societal climate for reform, जो सामाजिक सुधार के आंदोलन थे वो एक अनुकूल वातावरण प्रोवाइड करवा रहे थे बढ़ावा देने के लिए, ठीक इसको। This was an effort to rejuvenate the social cul-, socio-cultural system by altering the existing social environment. It restored confidence in India's glory. Faced with the imperialistic disintegration of Indian culture and society, they fostered a new sense of self-respect and confidence. ये बता रहा है कि इंडियन रेनेसां में मतलब इसका रोल क्या रहा है इंडिया समाज में, तो नया एक पुनर्जागरण वाला माइंडसेट लेके आया, नई नई चीज़ें लेके आया और समाज में परिवर्तन करने के लिए पहली पहली कोशिश की उसने। फिर कल्चरल अटैक्स किए, मतलब जो कुरीतियाँ थी मैंने बताया ना, उस पर अटैक किया, नई नई चीज़ें लाने की कोशिश की। और फिर कॉलोनियलिज्म जो थी, औपनिवेशवाद, उसके भी खिलाफ ये एक जंग की तरह साबित हुआ और बहुत से समाज में हमारे परिवर्तन लाने की कोशिश की इसने। तो ये आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। इसमें ये जो आपका कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट दिया, ये आपको बताने के लिए दिया गया। देखिए मैं फिर बता रहा हूँ आपको, ये एक मॉडल आंसर है। तो मॉडल आंसर में आप, हम ये बताते हैं कि आपको आंसर ऐसा लिखना चाहिए, ठीक। आपका अप्रोच दूसरा हो सकता है, आपका कॉन्सेप्ट दूसरा हो सकता है, लेकिन जो फैक्ट चीज़ें हैं वो नहीं बदलेंगी। तो हमारा मोटिव इस सीरीज़ से यही है कि आप उन फैक्ट्स को समझें जिससे कि आंसर को एड्रेस किया जा सके एज़ कंपेयर टू रटा रटाया चीज़ें याद करने के, ठीक। आप पहले उसको समझें, आंसर कैसे अप्रोच किया गया, फिर खुद लिखें अपने वर्ड्स में, इससे आपकी बेटर क्लैरिटी होगी एग्जाम में। अब तीसरा क्वेश्चन है, illustrate the contribution of national leader Bal Gangadhar Tilak in the struggle for freedom of press. 125 word का है, 8 मार्क का है। अब इसमें क्वेश्चन का जो मैं जो की टर्म है वो है इलस्ट्रेट। इलस्ट्रेट वर्णन कीजिए, ठीक। उसके बाद क्या वर्णन करना है, ल-, बाल गंगाधर तिलक की नए एज अ नेशनल लीडर, ठीक, और उनका स्ट्रगल फ्रीडम ऑफ प्रेस के लिए। अब देखिए इसमें इंट्रोडक्शन में आप लिख सकते हैं बाल गंगाधर तिलक के बारे में, ठीक, कि कैसे नेशनल फाइटर थे, उन्होंने ये एक्सट्रीमिस्ट थे कि मॉडरेट, ठीक, इतना आप बता सकते हैं। 125 वर्ड का अगर आंसर लिखना है तो 12 से 13, 13 से 15 वर्ड का आपने इंट्रोडक्शन दे दिया बाल गंगाधर तिलक के बारे में, जनरल सा, कि ये ये चीज़ें होनी चाहिए, ठीक। उसके बाद आप बॉडी पार्ट्स में उनके कंट्रीब्यूशन लिखेंगे नेशनलिस्ट लीडर के, और उनका रोल क्या रहा है फ्रीडम ऑफ प्रेस में, ये सारी आप बॉडी में लिखेंगे। फिर कंक्लूजन, आप एक पॉजिटिव कंक्लूजन ड्रॉ करेंगे।
अब जैसे इसमें ये बता रहा है कि there was no widespread mobilization of populace in it later nineteen century. It was restricted to nationalist ideology formulation and transmission as well as mass political education. Because of this, <clears throat> sorry, and the role, uh, the, the press rose to prominence as a key tool for stirring up, organizing, educating and sustaining nationalist public opinion. Even beyond literate audiences, the press had an impact outside of cities and towns. अब जैसे इसमें डायरेक्ट प्रेस के बारे में जिक्र कर दिया है, तो आप चाहें तो इसके बाद इसमें इंट्रोडक्शन में आप पहले बाल गंगाधर तिलक जी के बारे में डिस्कस करें, उसके बाद ये प्रेस के बारे में डिस्कस करें कि उनका क्या रोल रहा है फ्रीडम ऑफ प्रेस में। इससे लिखा है उन्नीसवीं शताब्दी में उत-, उत्तरार्ध के उत्तरार्ध में जनसंख्या का कोई व्यापक लामबंद, लामबंदी नहीं था। यह राष्ट्रवादी विचारधारा के निर्माण और प्रसारण के साथ साथ जन राजनीतिक शिक्षा तक ही सीमित था। इस वजह से राष्ट्रवादी जनमत को उत्तेजित करते, करने, संगठित करने, शिक्षित करने और बनाए रखने के लिए एक प्रमुख उपकरण के रूप में प्रेस की अहम भूमिका निभाई गई। साक्षर दर्शकों के परे भी शहरों और कस्बों में बाद प्रेस का प्रभाव था। तो ये बता रहा है कि प्रेस का क्या रोल था, प्रेस का क्या रोल था लोगों को और अवेयर करने के लिए, अवेयरनेस जनरेशन के लिए प्रेस का क्या रोल रहा है, ठीक, उन लोगों को शिक्षित करने के रूप में प्रेस का क्या रोल रहा है, तो वो सारी चीज़ें बता रहा है, ठीक। When the government attempted to limit the freedom of press, the national movement also stood up. जब गवर्नमेंट ने चाहा, जब अंग्रेज शासन ने चाहा कि प्रेस की, प्रेस को कंट्रोल कर लिया जाए, तो लोकल अपोजिशन लेवल पे अपोजिशन भी होने लगा कि ऐसे कैसे आप प्रेस को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक। लॉर्ड लिटन के बारे में बताया, उन्होंने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पास कर दिया और, और भी क्या कहते हैं प्रेस पर दबाव लगाने की कोशिश की। अब ये बता रहा है कि the lower middle classes, peasants, craftsman, labourers could play a crucial part in the national movement and Tilak was was the first national leader to realize this. He also understood the value of integrating them into the Congress. अब ये बता रहा है कि बाल गंगाधर तिलक ऐसे पहले लीडर थे जिन्होंने मास मोबिलाइजेशन के बारे में समझा और उसको एकत्र करने के लिए बहुत अच्छा प्रयास किया। उन्होंने ये समझा कि मास मूवमेंट में सब सारी चीज़ें हैं, जब तक वो नहीं होंगी तब तक क्या कहते हैं हमारे जो समाज का जो है वो इंडिपेंडेंस नहीं हो पाएगी उनकी। <clears throat> तो उन्होंने नई नई टेक्निक्स फॉलो की। बाल गंगाधर तिलक आपको पता है लाल बाल फाल जो एक ट्रायो थे हमारे, मतलब तीन लोगों का जो ग्रुप था ये एक्सट्रीमिस्ट हुआ करते थे, तो वही सब चीज़ें इसमें आंसर में बताया हुआ है। Agarkar and Tilak were the first editors of Kesari and Maratha respectively. Book उनकी मैगजीन्स के बारे में बताया, केसरी और मराठा के बारे में कि कौन कौन थे, किसने किसने ये बुक लिखी थी, ठीक। Tilak named himself the editor of Kesari and Maratha on September three nineteen eighteen ninety one. He actively participated in fight against plague, boycott movement. अब तिलक की मतलब कंट्रीब्यूशन बता रहा है कि प्लेग मूवमेंट में उन्होंने पार्टिसिपेट किया, बॉयकॉट मूवमेंट पर पार्टिसिपेट किया, अल्कोहल प्रोहिबिशन में पार्टिसिपेट किया, ड्रॉट रिलेटेड इश्यूज में पार्टिसिपेट किया। तो कहाँ कहाँ उन्होंने पार्टिसिपेट किया उन सब चीज़ों के बारे में बता रहा है। और in numerous protest against the government he also had a significant impact on newspaper freedom. अब इन सब चीज़ों से जब वो इफेक्ट हो रहे थे तो उनका इंपॉर्टेंट थे ये भी आया कि मतलब ये जो चिल्ड्रंस की जो बेसिकली आप ये जो मूवमेंट है आपकी वो कैसे सॉर्ट आउट होगी, जैसे कि आपका न्यूज़पेपर से रिलेटेड जो इश्यूज आ रहे थे तो उनका रिजोल्यूशन कैसे होगा, जो गवर्नमेंट बार बार किसी चीज़ पे रेस्ट्रिक्शन लगा दे रही थी, तो उसी के मतलब इन्हीं यही सारे सिनेरियो थे जब उन्होंने फ्रीडम, प्रेस फ्रीडम के लिए अपनी लड़ाई शुरू की। अब ये बता रहा है कि न्यूज़पेपर जो केसरी है उसका क्या मतलब ऑब्जेक्टिव था। The real value of journalism is equivalent to that of police patrol vans and use of street lights at night. Kesari was the most powerful regional language newspaper. By the end of eighteen ninety, 1882, the circulation of Kesari was 4,200 in 1884 and it reached 6,900 in July 1987. In 1902, Kesari was also read and distributed in Africa, Afghanistan, Ceylon and Brahmadesh, Lanka. तो ये बता रहे केसरी मैगजीन जो थी उसका स्प्रेड कहाँ कहाँ था, ये सब चीज़, ये सब चीज़ें बहुत नॉर्मल है, आपको समझनी है बस, एकदम रट्टी रट्टी नहीं है। लेकिन ये है कि जो जो चीज़ें जहाँ जहाँ एक्सप्लेन करनी है उसको वहीं वहीं एक्सप्लेन कीजिएगा, उससे रहेगा आपका आंसर एक फ्लो में दिखेगा, बैलेंस दिखेगा। ये नहीं कि कोई चीज़ आंसर में पहले लेवल पे एड्रेस करनी थी उसको आखिरी लेवल पे लेते हैं, जो आखिरी लेवल पे एड्रेस करनी थी उसे पहले लेवल पे लेते हैं, तो ऐसा मत करिएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, discuss the causes of population explosion in India and give suggestion to the combat this problem. अब ये आपसे पूछ रहा है कि पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की क्या-क्या समस्याएँ हैं इंडिया में, उसको डिस्कस कीजिए और उस सजेशन दीजिए। अब देखिए ये आंसर कितना डायनेमिक हो सकता है, इसको अप्रोच कैसे करें। पहले तो आपको डिस्कस करना था, आपने क्वेश्चन का कीवर्ड समझ लिया, डिस्कस। ठीक, क्या डिस्कस करना है, causes of population explosion in India. Bharat में जो है जनसंख्या वृद्धि, जनसंख्या विस्फोट के क्या कॉजेज हैं और उसमें सजेशन देना है आपको कि इन सब चीज़ों से कैसे निपटा जाए, इनसे कैसे लड़ा जाए। ठीक, डिस्कस देख लिया आपने। फिर आंसर राइटिंग क्या हो सकता है, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन के बारे में कोई डाटा रख सकते हैं, हमने पहले भी डिस्कस किया है, फैक्ट रख सकते हैं, एन एस एस ओ की रिपोर्ट रख सकते हैं, कोई भी चीज़ें रख सकते हैं। उसके बारे बाद आप क्या कहते हैं कि कॉजेज़ बताएँगे कि क्या क्या कॉजेज़ रहे हैं, फिर सजेशन देंगे कि कैसे इससे लड़ा जा सके। जैसे अब इसमें बताया हुआ है, high birth rates and low death rates are the two key factors contributing to India's rapid population growth. ये बता रहा है कि इतनी हाई जन्म दर जो है वो ज़्यादा है और जो मृत्यु दर है वो कम है, उसके कारण पॉपुलेशन ग्रोथ हो रहा है भारत में। बर्थ रेट के बारे में बताया कि पर प्रति 1000 बच्चों पे जो, आ, मतलब, आ, number of children born पर 1000 पीपल, 1000 लोगों पे जो बच्चे का जन्म होता है वो जन्म दर कहलाता है, और 1000 लोगों पे जो मृत्यु होती है वो मृत्यु दर कहलाती है। हिंदी वालों को मुझे लग रहा है हिंदी में बात कर रहा हूँ तो समझ में आ रहा होगा। ठीक, the country's distribution of food grains properly improvement to its health care. अब ये बता रहा है कि पॉपुलेशन एक्सप्लोजन क्यों हो रहा है, क्योंकि, आ, मतलब फूड सिक्योरिटी हो गई, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट से, और भी मेडिकल हेल्थ से रिलेटेड चीज़ें, सुविधाएं हैं, सरकारी अस्पतालों में सुविधाएँ बढ़ गई हैं आज़ादी के बाद। तो इन सब चीज़ों से है पॉपुलेशन डेथ्स कम हो रही है, जिससे पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो ये इन्हीं कारणों से हो रही है। अब रीजंस बता रहा है हाई बर्थ रेट का क्या है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट गरीबी है, लोग गरीब हैं, उन्हें पता नहीं है, तो उनसे जनसंख्या वृद्धि होती जा रही है। ठीक, इलिटरेसी, अनपढ़, असाक्षरता जिसे कहा जाता है, तो उससे भी यही एक इम्पोर्टेंट कॉज है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन का। तीसरा क्या है, attitudes towards having male children, बच्चों को मतलब अगर आपने इकोनॉमिक्स से पढ़ा हो तो संघ मेटा डाटा प्रेफरेंस वाला जो एक कॉन्सेप्ट था वही कि मतलब बच्चों की मतलब ये कि पुरुष हो चाहे या मेल चाइल्ड हो जाए तो वो जो है हमारी जनरेशन को आगे बढ़ाएगा as compare to female child. Female child हो जाएगी तो कहाँ जनरेशन को आगे बढ़ाएगी, मेल चाइल्ड होगा तो जनरेशन को आगे बढ़ाएगा। तो ये हमारा एक उद्देश्य रहता है <clears throat> सॉरी भारतीय समाज में। अर्ली मैरिज जो है, चाइल्ड मैरिज राजस्थान जैसे जगहों पर, झारखंड छत्तीसगढ़ में हम देखते हैं चाइल्ड मैरिज जो हुई है वो भी एक कारण है। अर्ली प्रेगनेंसी होती है जिससे कि पॉपुलेशन एक्सप्लोजन होता है लाइफ टाइम में। अब रीजंस क्या है for drop in death rate, death rate के रीजंस क्या हैं? मतलब देखिए पूरा ये बॉडी पार्ट चल रहा है तो कैसे कैसे चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं। अब डेथ रेट्स क्यों कम हो गई हैं? क्योंकि मेडिकल फैसिलिटीज़ अच्छी हो गई हैं, ठीक, लोगों को खाना मिलने लगा है, फैमिन एंड एपिडेमिक नहीं आती, डेंगू आता है तो उसका इलाज संभव है, ठीक। तो ये सब चीज़ें हैं। मेडिकल साइंस इतने आगे बढ़ गई, तो हर चीज़ों की दवाइयाँ हो गई हैं, ठीक, ड्रॉ तो और क्या हो गया, फीमेल एजुकेशन हो गई, डिलीवरीज इंस्टीट्यूशनल हो गई हैं। तो इन सब कारणों मतलब इंस्टीट्यूशन मतलब प्रधानमंत्री, अ, मातृत्व सुरक्षा योजना, ये सारी चीज़ें सरकार लेके आई है कि आंगनबाड़ी, आशा, लोगों को मोटिवेट किया जाता है कि इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी को बढ़ावा दें और जो महिला इनका प्रसव होने वाला है तो वो सरकारी अस्पतालों में जाके अपना प्रसव करवाएँ, जिससे कि बच्चों की डेथ रेट कम हो जाए। फिर आगे India's large population poses a problem to its economic progress. अब बता रहा है कि इंडिया की पॉपुलेशन ग्रोथ से क्या क्या बहुत सी प्रॉब्लम होती है, उसमें इकोनॉमिक प्रोग्रेस जो है एक इंपॉर्टेंट वो रहा है, ठीक। अब हमें अब ये सेकंड पार्ट में पूछा था ना कि सजेशन देना है आपको कि कैसे इसको कंट्रोल किया जा सके, तो एक population clear cut population policy होनी चाहिए, ठीक। जैसे उन्होंने कहा टू चाइल्ड पॉलिसी चाइना में फॉलो होती थी, ठीक, टू चाइल्ड पॉलिसी फॉलो कर सकते हैं। और फिर लेट मैरिजेस प्रमोट करें, अर्ली चाइल्ड मैरिज के अगेंस्ट लॉ बनाएँ, कानून बनाएँ, सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, आईपीसी सीआरपीसी में उसका प्रोविजन हो, ठीक। पर्सनल कंट्रोल हो, पर्सनल लेवल पर जो कंट्रोल लाए जा सकते हैं वो हो, ठीक। और भी क्या कहते हैं, पीपल को अवेयर किया जाए, स्कूल में पढ़ाया जाए बच्चों को कि क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या एक सूटेबल एज होनी चाहिए। और भी करियर अपॉर्चुनिटी डेवलप की जाए बच्चों को, जैसे जॉब में जाए तो इकोनॉमिक प्रोग्रेस हो एज़ कंपेयर टू मैरिज में इंडल्ज होने से, ठीक। तो ये सारी चीज़ें इनके वो आपका आ गया कंक्लूजन में, कंक्लूजन नहीं, जो बॉडी पार्ट उन्होंने सेकंड पार्ट में बताया कि क्या क्या आप सजेशन दे सकते हैं। अब इसमें एक पॉजिटिव नोट पे आप कंक्लूजन लिख सकते हैं। कुछ और पॉइंट बताया जैसे कि इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट डिक्रीज हो, need to be decrease, infant mortality rate हमारे यहाँ ज़्यादा है, ठीक, तो उनको डिक्रीज़ करने की ज़रूरत है। वो कैसे करेंगे हम? बच्चों का वजन लंबाई लेते हुए, बच्चे जब पैदा होते हैं तो उनका वजन लंबाई मॉनिटर करें, और जिससे कि मतलब उनमें प्रोग्रेस देखने के लिए मिले। माता स्वस्थ रहेगी तो बच्चे स्वस्थ रहेंगे। तो जैसे आई सी डी एस स्कीम जो चलती है उसमें गर्भवती और धात्री महिलाओं को सुविधाएँ प्रोवाइड की जाती हैं, तो वो एक इफेक्टिव है। जब माता स्वस्थ रहेगी तो जो उनका बच्चा होने वाला है वो भी स्वस्थ रहेगा, तो उससे इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट डिक्रीज होगी, ठीक।
और वुमेन को सेम रिस्पेक्ट देनी चाहिए, सेम इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए जैसे कि मेल्स को मिलना चाहिए, मिलता है। तो उससे क्या होगा, अच्छी एजुकेशन परस्यू करेंगे, अच्छी एजुकेशन परस्यू करेंगे तो जो एक विशेष साइकिल है उससे बची रहेंगी। एजुकेशन परस्यू करेंगे तो अपने बच्चों को भी अच्छी एजुकेशन करने में करेंगे, अच्छी जगह पे चीज़ें होंगी, शादियाँ अच्छी जगह पे होंगी, तो चीज़ें और पॉजिटिव नोट पे ख़त्म होंगी as compare to negative note पे एंड होने से। और फिर क्या है, सोशल सिक्योरिटी प्रोग्राम्स हो सकते हैं, जैसे इकोनॉमिक एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो प्रोवाइड करती है गवर्नमेंट, जैसे skill India, national skill India mission, ये सारी चीज़ें जो है वो बेटर बेटरमेंट में हेल्प करेंगे इसके। और affordable birth control rate options बता रहा है, जैसे कि जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स होते हैं और कॉन्डम्स जो यूज़ किए जाते हैं बच्चों बर्थ कंट्रोल के लिए, वो भी एक इफेक्टिव मेजर हो सकते हैं, ठीक। उसके बाद आप एक कंक्लूजन पे आ जाइएगा, एक पॉजिटिव नोट पे लिखिएगा। जैसे यहाँ पे कंक्लूजन जो है वो थोड़ा मुझे मिसिंग लग रहा है, तो अब यहाँ पे कंक्लूजन लिखिएगा कि जैसे आपने बताया कि आ, आपने सजेशन बताया, फिर आपने बताना होगा कि गवर्नमेंट पॉलिसी जो ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करना चाहिए जल्दी से जल्दी, ताकि इंडिया को पॉपुलेशन को स्टेबल किया जा सके, ठीक। तो ये एक आपका पॉजिटिव नोट का कंक्लूजन एंड हो सकता है। नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, evaluate the role of information technology and internet in social empowerment. अब सोशल एम्पावरमेंट में सामाजिक जो होती है ना आपकी, जिसे कहा जाता है आपका सशक्तिकरण, सामाजिक सशक्तिकरण, मेरी हिंदी थोड़ी वीक है तो <laughs> ध्यान दीजिएगा इसका। सामाजिक सशक्तिकरण में जो है वो क्या रोल होता है इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी का, वो बता रहा है इस क्वेश्चन में। फिर से हम वही अप्रोच फॉलो करेंगे, इवेल्युएट करें कि मतलब इवेल्युएट है तो इसमें क्वेश्चन का कीवर्ड है इवेल्युएट, मूल्यांकन करना, ठीक, किसको मूल्यांकन करना, role of information technology and internet, information technology and internet का रोल कहाँ पे, सामाजिक सशक्तिकरण पे। अब ठीक, तो इंट्रोडक्शन में आपने पहले बताया इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का कोई डाटा कोड कर दिया, ठीक, जैसे ए आई या इंटरनेट ऑफ थिंग्स, इनका आपने डाटा कोड कर दिया कि ये चीज़ें हमारे समाज को आज के समय में प्रभावित कर रही हैं, ठीक, ये सब चीज़ें आपने बता दी। ये आपका इंट्रोडक्शन का पार्ट हो गया। बॉडी के पार्ट में आपने रोल बता दिया इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का क्या रोल है इंटरनेट का, और तो सोशल एम्पावरमेंट उससे कैसे हो सकता है, एक, एक लिंक आपने स्टैब्लिश कर दी एक इंटरनेट और इकोनॉमिक एम्पावरमेंट और सोशल एम्पावरमेंट, ठीक, इंटरनेट, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सोशल एम्पावरमेंट एक लिंक स्टैब्लिश किया अपने बॉडी वाले पार्ट में, और फिर एक पॉजिटिव नोट पर कंक्लूजन एंड कर दिया, ठीक। देखिए अब एग्जाम्पल्स के बारे में देखिए मत भूलिएगा, एग्जाम्पल एक आंसर को दूसरे आंसर से लाख गुना बेटर बनाने की टेक्निक है। आप भी वही आंसर लिखना है, आपके साथ और भी कंप्यूटर वही ऑप्शन लिखना है, लेकिन जिसने प्रॉपर एग्जाम्पल दे के एग्जामिनर को समझा दिया वही अच्छे मार्क्स गेन पर पाता है। तो एग्जाम्पल्स का बहुत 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 ध्यान दीजिए, कोशिश कीजिए कि एग्जाम, एग्जाम्पल जो है वो एक नए करंट सिनेरियोज का एग्जाम्पल है, जो अभी भी सिनेरियोज हो रही हैं, सिचुएशंस हो रही हैं, आप न्यूज़पेपर रेगुलर पढ़ते रहिए और वहीं से एग्जाम्पल्स कोट करने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छा इंपैक्ट पड़ता है। मेरे खुद के पर्सनल एक्सपीरियंसेस हैं, मेरे खुद के एक्सपीरियंसेस और जगहों से भी रहे हैं, तो इससे बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक। तो आगे चलते हैं।
अब देखिए इंट्रोडक्शन देखिए, the internet and ICTs play a crucial role in today's social environment. Internet और आईसीटी आज के सामाजिक परिवेश में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हमको सबको पता है कि इंटरनेट और इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी समाज में आज एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। मोबाइल से लेके लैपटॉप से लेके टैबलेट से लेके किसी भी तरीके की स्कीम से लेके गवर्नमेंट स्कीम, गवर्नमेंट ऐप्स, सारी चीज़ें जो हैं वो mobile, internet, information and communication technology से कंट्रोल हो रही है। चाहे वो मिलिट्री हो, चाहे डिफेंस सर्विसेज हो, चाहे कोई भी सर्विस हो, पोस्टल सर्विसेज हो, बैंकिंग सर्विसेज हो, सारी चीज़ें किससे कनेक्टेड हो रही हैं, किससे कनेक्टेड हैं, सब information and communication technology internet से कनेक्टेड है। तो they also appear in our iconography of social transformation. समाज, सामाजिक बदलाव के आइकन के रूप में भी इसको देखा जाता है। वे सामाजिक परिवर्तन में अहम भूमिका निभाते दिखाई देते हैं। फिर I C Ts truly represent technological revolution. Information and communication technology जो है वो एक टेक्नोलॉजिकल रिवॉल्यूशन जो है वो प्रौद्योगिकी, प्रौद्योगिकी में एक तरीके से जो है इसने बदलाव लाने की कोशिश की, रिवॉल्यूशन क्रांति लाने की कोशिश की, प्रौद्योगिकी क्रांति, तो उस तरीके से देखा जाता है इसको। और उससे अपनी लाइफ की क्वालिटी, मतलब हमारे जीव-, जीवन का जो स्तर है वो भी अच्छा हो रहा है और समाज के स्ट्रक्चर्स पे भी एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है, इंपॉर्टेंट, अ, छाप छोड़ के जा रहा है। तो ये एक तरीके से देखिए कितना अच्छा इसने इंट्रोडक्शन इसमें बताया हुआ है, ठीक। और फिर एग्जाम्पल जैसे कि स्टीम इंजन एंड इलेक्ट्रिसिटी के बारे में बताया है, information and communication technology और general purpose technologies, this indicate that they are generally applicable to huge variety of industry. अब इन्फॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी हर एक इंडस्ट्री में लागू होती है। देखिए जब आप असेंबली लाइन के बारे में सुना होगा आपने, जहाँ गाड़ियाँ बनती हैं, तो गाड़ियों के सारे रोबोटिक्स काम करते हैं, तो वो किसके कमांड पे काम करते हैं? आईसीटी के कमांड पे। उनके कमांड रहते हैं, उसी कमांड पे वो सारी चीज़ें डिज़ाइन करते हैं। तो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का यूज़ हर जगह देर आज के मतलब हर एक इकोनॉमिक एस्पेक्ट में या मतलब टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट में आईसीटी का रोल है ही है। चाहे आप बैंक देख लें, मैंने पहले बताया, पोस्ट ऑफिस देख लें, हर जगह फ्लाइट्स देख लें, एयरपोर्ट देख लें, रेलवेज देख लें, मतलब कहाँ नहीं है इंटरनेट और आईसीटी का यूज़, सब जगह है। Language, writing, the press, broadcasting for example are some of the example of information and communication technology that many sociologists believe share a similar paradigmatic significance. Their societal impact is anticipated to be both broad and substantial as a result. ये बता रहा है कि भाषा, लेखन, प्रेस और, अ, प्रसारण, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के उदाहरण हैं जो कई समाजशास्त्रियों का मानना है कि समान प्रतिमानात्मक महत्व साझा करते हैं। परिणाम के रूप में उनके सामाजिक प्रभाव व्यापक और पर्याप्त दोनों होने का अनुमान है। Additionally, district digital information processing may assist in organising virtually every type of job. ये हर तरीके की जॉब क्रिएट करने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। और information and communication artifacts also benefit greatly from the network effect, which causes their marginal cost to benefit ratio to rapidly decrease as more people use them. और मतलब ये क्या बता रहा है कि मतलब इनपुट कॉस्ट को रिड्यूस कर सक-, कर देते हैं, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको यूज़ करते हैं तो इनपुट कॉस्ट जो है वो डिक्रीज होता जाता है।
फिर क्या है, given the requisite suitable socio cultural technical economic and political condition, ICT and the internet have the ability to increase political social and economic freedom. क्या क्या बढ़ा रहा है आईसीटी मतलब इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और इंटरनेट क्या है वो पॉलिटिकल मतलब राजनीतिक, सोशल मतलब सामाजिक, इकोनॉमिक मतलब फ्रीडम को बढ़ावा दे रहा है, इन सब चीज़ों को बढ़ावा दे रहा है। अब इकोनॉमिक फ्रीडम अगर हम जनरल एस्पेक्ट में समझें, जैसे आपने फ़ोन पे यूज़ किया तो आपने क्या हुआ, डायरेक्ट आपने स्कैन किया, पे कर दिया। पहले क्या करेंसी निकालो, गिनो दो तुरंत, अब ये क्या है तुरंत हमने पे कर दिया, तो आपको सुविधा होगी कि नहीं, फ्रीडम मिलेगी नहीं। आप पैसे लिए बिना कहीं भी फ़ोन लेके कैरी कर रहे हैं और आपने पेमेंट कर दिया, इससे किसको सुविधा मिल रही है, आपको सुविधा मिल रही है। तो यही आपको बता रहा है कि इकोनॉमिक फ्रीडम जो है आपको मिल रहा है। पॉलिटिकल फ्रीडम भी, जैसे आपकी रैली चल रही हैं जितनी भी, ठीक, आपको ऑनलाइन आपने एक जगह वर्चुअल रैली चाय पे चर्चा चला दी, सब जगह पे चर्चा हो रही है, एक जगह पे मन की बात सुनाई दे रहा है, सब जगह पे मन की बात सुनाई दे रहा है। तो क्या हुआ, ये पॉलिटिकल अपना चेंज हो गया। समाज में आप देखिए सोशल ट्रांसफॉर्मेशन किस तरीके से हो रहा है इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से, इंटरनेट से, ठीक, तो ये सारी चीज़ें इससे बताया हुआ है। फिर I C T, I C Ts have proliferated in recent years, मतलब अभी, आ, आ, तो अभी, अभी के समय में आई सी टी जो है प्रोलिफरेट मतलब बहुत फैल गई हैं, ठीक, प्रसार हो रहा है इनका। Offering a huge variety of tool, बहुत तरीके के टूल्स प्रोवाइड करते हैं जो कि सिटीजन्स को इनेबल करते हैं गवर्नेंस के पार्टिसिपेशन में। जैसे कि आपका हो गया, जैसे आपका ई एच आर एम एस हो गया, मतलब मानव संपदा एक पोर्टल होता है सरकारी नौकरी वालों का, तो क्या है उनके जितने भी डाटा हैं वो सारा एक जगह स्टोर हो गए हैं, ठीक। तो ये क्या है, ये आपके गवर्नेंस में हेल्प कर रहा है। फिर आपके जितने भी स्कीम्स के इम्प्लीमेंटेशन में, सारी इम्प्लीमेंटेशन में आपका हेल्प कर रहा है। आपकी स्कॉलरशिप के लिए अलग इसकी है, प्रेरणा पोर्टल है आपका शिक्षा विभाग का, और बहुत सी ऐप जैसे आपके पोषण ट्रैकर ऐप है बाल विकास की। तो इन सब चीज़ों में क्या ग्रास रूट लेवल पे आपके गवर्नेंस को रीच करवा रहा है कि नहीं, आपको पहुँचा दे रहा है, गवर्नमेंट सुविधा दे रही है कि नहीं, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर दे रही है, E NAM, E national agriculture market place, आपने यहाँ से प्रोडक्शन किया, बेच कहीं और रहे हैं, तो क्या है कितना सुविधाजनक होता जा रहा है। आप देखिए कनेक्टिविटी कितनी अच्छी स्टेब्लिश कर रहा है, फाइव जी का कॉन्सेप्ट आ गया है हमारे देश में, जिससे इन्हेंस कनेक्टिविटी मिल रही है, इंटरनेट और स्ट्रांग होता जा रहा है। जब इंटरनेट स्ट्रांग होगा तो ग्रास रूट लेवल पे ट्रांसपेरेंसी आएगी गवर्नमेंट पॉलिसीज़ में। जो जैसे कि पहले हम खसरा खतौनी जो तहसील जाते थे बनवाने, वो मैनुअल बनती थी, अब क्या है वो ऑनलाइन प्रोसेस के थ्रू हो गई है, तो ऑनलाइन बनती है, जिससे कि फ़ायदा होता है आपको, जल्दी से जल्दी बन जाता है, टाइम आपका कम लगेगा और ट्रांसपेरेंसी रहेगी, आपसे कोई पैसे नहीं ले पाएगा, उसका बाकायदा कोड होगा, ठीक। तो ये सारी चीज़ें बता रहा है। तो ये आपका पूरा डिसीजन मेकिंग सॉरी हेल्प कर रहा है। उसके बाद एक आप पॉजिटिव कंक्लूजन भी यहाँ पे ले ला सकते हैं कि क्या क्या वहाँ एग्जाम्पल के तौर पे आप बताया गया, आप बताया जाएगा आपको कि गवर्नमेंट ने की क्या क्या आईसीटी की पॉलिसीज रही हैं यूज़ ऑफ इंटरनेट। तो some initiatives by government which use of, with the use of internet and ICTs, through the use of ICT government services are made easy. Easy मतलब सरल बना दी गई, इफेक्टिव मतलब और प्रभावी, प्रभावशाली, ट्रांसपेरेंट मतलब पारदर्शी, अवेलेबल टू इंडिविजुअल्स व्यक्तियों को, बिजनेसेस मतलब कि जो बिजनेस व्यापारी हैं उनको भी, जैसे e government include common entrance test, आपका C E T, C U C E T हो गया। पहले ढेर सारी यूनिवर्सिटीज़ का फॉर्म भरना पड़ता था, ठीक, अब एक सिंगल यूनिवर्सिटी का फॉर्म भर दीजिए, सारी ढेर सारी यूनिवर्सिटीज़ में आपको एडमिशन जहाँ आपको चाहिए आपके मार्क्स के आधार पर मिल जाएगा, ठीक। डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव हो गया आपका, national portal of India, Aadhaar services हो गई, ऑनलाइन टैक्स फाइलिंग हो गई, नेशनल असेसमेंट टेस्ट हो गया, डिजिटल लैंड मैनेजमेंट सिस्टम हो गया। ये सारी क्या है? ये सारी आईसीटी टेक्नोलॉजी है जो आपको ग्रास रूट लेवल पे कनेक्ट करने में बहुत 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 मदद करती हैं। इनके बिना आप समझ लीजिए कि आज के समय में गवर्नेंस को ग्राउंड लेवल पे इम्प्लीमेंट करना टफ नहीं, नामुमकिन हो गया है, क्योंकि ये सारी स्कीम्स जो हैं वो एक ब्रिज का काम कर रही हैं, किसके बीच में? सिटीजन्स के बीच में और गवर्नमेंट के सिस्टम के बीच में, ठीक। मैंने आपको पहले बताया था यूपीआई, यूपीआई के बारे में, यूनिवर्सल पेमेंट इंटरफेस के बारे में, भीम के बारे में मैंने आपको बताया था अभी कि कैसे हम एक बार स्कैन करके ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं कहीं से भी बिना मैनुअल पैसा ले गए। तो ये कितना सुविधाजनक हो गया। इकोनॉमिक फ्रीडम के बारे में मैंने बताया ना आपको, कैसे आपको इकोनॉमिक फ्रीडम मिलता है इससे, तो ये सारी चीज़ें इससे समझ में आती हैं। तो देखिए यहाँ पे फिर ये आंसर आप फिर एक पॉजिटिव नोट पे फिर आप ख़त्म कर सकते हैं, ठीक, कि आपका कंक्लूजन में कि कुछ चैलेंजेस हो सकते हैं ग्राउंड लेवल इम्प्लीमेंटेशन पर, लेकिन गवर्नमेंट उसको कंसिस्टेंटली वर्क कर रही है, उसके रिगार्डिंग पॉलिसी बना रही है जिससे कि ये चैलेंजेस फुलफिल हो जाएंगे और आईसीटी को और इफेक्टिव तरीके से ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट किया जा सकता है। ये पॉजिटिव नोट पे आपका क्वेश्चन खत्म हो सकता है। नेक्स्ट है आपका पॉवर्टी पे। When poverty is transmitted over generations it become a culture, it becomes a culture. ये बता रहा है कि जब निर्धनता कई पीढ़ी तक हस्तांतरित हो जाती है तो वह एक संस्कृति के रूप ले लेती है। स्पष्ट कीजिए। अब 125 वर्ड का आंसर है, इसमें कीवर्ड हमें दिख क्या दिख रहा है, स्पष्ट एलुसिडेट से पहले हम समझ लेंगे स्पष्ट करना है हमें, ठीक। दूसरा हम समझे क्या वो पॉवर्टी को, और ये डेफिनेशन को एक्सप्लेन करना है आपको बॉडी पार्ट में कि पॉवर्टी को जब जनरेशन में ट्रांसफर होती जाती है तो एक कल्चर का फॉर्म ले लेती है, मतलब एक संस्कृति का, मतलब वो भी गरीब, बाप भी गरीब, बेटा भी गरीब, दादा भी गरीब, तो ये पूरा एक कल्चर का फॉर्मेट ले लेती है। तो ये आपको इस स्टेटमेंट को एनालाइज करते हुए आपको एग्जाम्पल, मतलब एग्जाम्पल के साथ इस आंसर को अप्रोच करना। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं कैसे अप्रोच किया गया एग्जाम्पल को। तो कल्चर ऑफ पॉवर्टी के बारे में बताया गया। कल्चर ऑफ पॉवर्टी एक कॉन्सेप्ट है लुइस का। लुइस एक सोशोलॉजिस्ट थे, उनका ऑस्कर लुइस एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे, उन्हीं का कॉन्सेप्ट है। तो इन्होंने पहले कल्चर ऑफ पॉवर्टी को डिफाइन किया है कि social theory idea known as the culture of poverty contends that value held by those living in poverty sorry have a substantial impact on maintaining their precarious situation and perpetuating a cycle of poverty across generation. बता रहे हैं कि एक सामाजिक सिद्धांत विचार जिसे गरीबी की संस्कृति के रूप में जाना जाता है का तर्क है कि गरीब, गरीबी में रहने वाले लोग द्वारा धारण किए गए मूल्यों का उनकी अनिश्चित स्थिति को बनाए रखने और पीढ़ियों में गरीबी के चक्र को बनाए रखने पर पर्याप्त प्रभाव पड़ता है, ठीक। ऑस्कर लुइस के इसका मतलब ऑस्कर लुइस एक मनोवैज्ञानी ने 1959 में five families Mexican case studies in the culture of poverty प्रकाशित किया, जिसने गरीबी की संस्कृति की अवधारणा पेश की। मतलब ऑस्कर लेविस की एक थ्योरी थी जिन्होंने कल्चर ऑफ पॉवर्टी का कॉन्सेप्ट निकल के आया, उन्होंने बताया कि कल्चर ऑफ पॉवर्टी जो है ज़्यादातर ज़्यादा गरीब रहने से धीरे धीरे एक पॉवर्टी का कल्चर डेवलप हो जाता है। According to the culture of poverty idea, culture of sub culture that is tailored to the condition of pervasive poverty will emerge. Feeling of dependence, marginalization and helplessness are common in this culture. ये बता रहे हैं कि इस संस्कृति के अनुसार व्यापक गरीबी की स्थितियों के अनुरूप एक संस्कृति या उप संस्कृति उभरती है। इस संस्कृति के में निर्भरता, हाशिए पर हाशिए पर और लाचारी की भावनाएँ आमतौर पर दिखाई देती हैं। उन्होंने कल्चर ऑफ पॉवर्टी की कैरेक्टरिस्टिक बता दी है। बेसिकली कल्चर ऑफ पॉवर्टी में डिपेंडेंस की फीलिंग, मार्जिनलाइजेशन मतलब अलग एक तरीके से दूर हो जाना और इन सब चीज़ों की हेल्पलेसनेस मतलब कोई मदद करने वाला नहीं, इस सब भावनाएँ जागृत होती है। Lewis also started that those who live in a culture of poverty have little and no understanding of history. Lewis बताते हैं कि जो पॉवर्टी के कल्चर में रहते हैं उनके इतिहास के बारे में कोई समझ नहीं होती, उनको नॉलेज नहीं होती कि कैसे इन सब प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जा सके। ठीक, उन कंडीशन तो कलेक्टिव एक्शन, अपने ही सॉल्व प्रॉब्लम्स को कलेक्टिव एक्शन के थ्रू कैसे सॉल्व करें उनको इसकी नॉलेज नहीं होती। Lewis believed that imposing poverty on a population was a structural cause of emergence of culture of poverty, which later became autonomous as a result of socialization of future generation into the culture of poverty norms and behavior. Lewis बताते हैं कि लुइस का मानना है कि एक आबादी पर गरीबी का लागू होना उसकी संस्कृति के उद्भव का संरचनात्मक कारण था। यह बाद में गरीबी के मानदंडों और व्यवहारों की संस्कृति के भावी पीढ़ियों के समाजीकरण के परिणाम स्वरूप स्वायत्त हो गया। गरीबी की संस्कृति यह धारणा बनाती है कि संस्कृति ज़्यादातर स्थित और अपरिवर्तनीय है और एक बार जब लोग इसके चपेट में आ जाते हैं तो गरीबी मुक्ति प्रयासों का कोई भी सीमा इसके सदस्यों की सांस्कृतिक मान्यताओं और प्रथाओं को बदलने के असक्षम होती है। वही लुइस बता रहे हैं, मतलब लुइस का एक निगेटिव कॉन्सेप्ट रहा है कल्चर ऑफ पॉवर्टी को लेकर। वो बता रहे हैं कि जब इस कल्चर ऑफ पॉवर्टी के ट्रैप में कोई व्यक्ति आ जाता है तो वहाँ से निकलना जो है असंभव हो जाता है basically. Thus, public assistance to the poor in form of welfare or other direct assistance cannot eliminate poverty, since poverty is inherent. वो बताते हैं पॉवर्टी जन्म जाता है और जितना भी इसको आप दूर करने की कोशिश कीजिए, जिस तरीके की मतलब सुविधाएँ प्रोवाइड करके वो सॉल्व नहीं होता, वो कल्चर ऑफ पॉवर्टी उनके अंदर इनहेरेंट इन हो जाता है, मतलब उनके अंदर जन्म से बस जाता है उनके अंदर। Following this reasoning, the culture of poverty theory shift from the blame shift the blame of poverty from social and economic condition to poor themselves. इस तरीके से तो लेविस की जो थ्योरी है उन्होंने मतलब सामाजिक आर्थिक संरचनाओं को दूर कर दिया कि ये पॉवर्टी के रीज़न ना होते हुए उनका जो कल्चर है वो खुद ही पॉवर्टी का रीज़न है, उनके गरीबी का रीज़न खुद का कल्चर है, ना कि आर्थिक और सामाजिक या राजनीतिक स्थितियाँ। ठीक, the theory acknowledges past factors that led to the initial condition of poverty such as, अब ये कुछ पास्ट फैक्टर को कंसिडर करती है। ठीक, ये मानती है कुछ पास्ट फैक्टर हो सकते हैं जो कि शुरुआती गरीबी में मतलब गरीबी के सूत्रधार रहे होंगे, जैसे कि आपका सब स्टैंडर्ड हाउसिंग मतलब रहने के लिए एजुकेशन कम या फिर सोशल सर्विसेज जॉब नहीं है, परसिस्टेंट रेशियल सेग्रीगेशन मतलब रेस के जितना कलर के आधार पर जो सेग्रीगेशन होता है, डिस्क्रिमिनेशन, और but focuses on cause of present poverty is a behaviour और of behaviour and attitude of poor. मतलब ये बता रहा है कि जो उनके करंट रीज़न है पॉवर्टी का, उनका खुद का बिहेवियर एटीट्यूड है पॉवर्टी की तरफ, मतलब उनका रुझान जो है ये है कि चलो ठीक है काम चलाया जा सकता है, इसलिए हम गरीब ही रहते हैं, पॉवर्टी हटाने में कोई उनका इंटरेस्ट नहीं है, और लुइस ये बताते हैं। तो ये पूरी तरीके से एक सोशोलॉजिकल थ्योरी है लुइस की। तो इसमें अगर मतलब आप ये सोच रहे होंगे कि अगर मान लीजिए मैं एक जनरल स्टडीज़ का स्टूडेंट हूँ और सोशियोलॉजी मैंने पढ़ी नहीं तो मैं आंसर कैसे एड्रेस करूँगा, देखिए डिमांड क्वेश्चन की देखिए उसने बताया एलुसिडेट कल्चर ऑफ पॉवर्टी, ठीक। तो कल्चर ऑफ पॉवर्टी कॉन्सेप्ट को ही आपको एलुसिडेट करना है, तो उसको आप जब जनरल स्टडीज़ में पढ़ेंगे, पॉवर्टी के बारे में पढ़ेंगे, पॉवर्टी कितने तरीके होती है, उसमें लेविस का कॉन्सेप्ट आता है, तो उसको देख के घबराइएगा मत। आपको आंसर लिखना है तो बेसिकली आपको हर कीवर्ड्स के बारे में सिलेबस की जानकारी होनी ही चाहिए। अगर पॉवर्टी के बारे में पूछ रहा है तो पॉवर्टी की थ्योरीज के बारे में आपको पता होना चाहिए। ये एक बेसिक चीज़ आपसे अप्रोच की ही गई, मतलब आपसे समझी गई कि आपको ये पता होगा ही। ऐसा नहीं होगा कि आप कुछ और सोच रहे हो, कोई और कुछ और सोच रहा है और आप सोचें कि हम कैसे डिफाइन करेंगे। हर एक आंसर का पूरे तरीके से आप सिलेबस का थॉरो एनालिसिस कीजिए, सारे की वर्ड्स जो इनके नोट्स बनाइए, फिर ताकि आपके पास प्री राइट अप मटेरियल पहले से ही रहे। अगर आप एग्जाम में सोचने लगेंगे कि क्या लिखना है तो आप पेपर कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। मैं आपको फिर बता रहा हूँ, मॉडल आंसर से हमें आपको यह मतलब समझाना है कि आपका आंसर इस तरीके का होना चाहिए, इस तरीके से आप लिखने की प्रैक्टिस कर सकते हैं। यही आपको लिखना है, ये हम बिल्कुल नहीं बता रहे हैं आपको। इसका आपका आंसर जो है इन सब चीज़ों के अराउंड जो वर्ड्स आ रहे हैं बॉडी के पार्ट में, इन जो उनके कीवर्ड्स आ रहे हैं वो सब आपके आंसर में भी रहेंगे तो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। और फिर मेरी बात जान लीजिएगा एग्जाम्पल्स वाली, वो हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक। अब ये उन्होंने डायग्राम बताया और डायग्राम देखिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपने एक सुटेबल डायग्राम बना दिया तो उससे आपको लिखना भी कम पड़ता है, आंसर आपका बहुत इफेक्टिव लगता है। जैसे ये डायग्राम आप बना सकते हैं अगर आपसे कभी पूछे चाइल्ड ग्रो अप पॉवर्टी, बच्चा जो है वो गरीबी में जन्मा, फिर इस सिग्निफिकेंटली डिसएडवांटेज, और पहले से डिसएडवांटेज रहा, मतलब सुविधाएं नहीं मिली उसे, ठीक, इन एजुकेशन एंड स्किल मतलब पढ़ाई से रिलेटेड और, और सी स्किल से रिलेटेड उसे सुविधाएं नहीं मिली, और फिर क्या है जॉब नहीं मिली, जॉब नहीं मिली तो फिर पॉवर्टी के साइकिल में फंस गया, फिर वो विशेष साइकिल फिर से घूम जाएगी, परिवार में पॉवर्टी आ गई, फिर चिल्ड्रन ग्रोथ में, फिर वो सिग्निफिकेंट रिलेशन। तो ये पूरी एक साइकिल है, एक विशेष साइकिल है जो कि पॉवर्टी का रीज़न लुइस के अनुसार है, ठीक। अब वो बता रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, जैसे कि पॉवर्टी के कॉजेज़ क्या क्या रहे हैं, जैसे इकोनॉमिक कॉजेज है, इनइक्वालिटी, असमानताएं, ठीक। उसके बाद 5% इंडियन वर्कर्स को, ये सब आप लोग को पता है कि जनरल गरीबी का इकोनॉमिक रीजन क्या क्या है, एग्रीकल्चर ग्रोथ में इमर्जिंग, फंडिंग का इश्यूज, ठीक, सोशल कॉजेज क्या क्या है पॉवर्टी के, इकोनॉमिक सर्वे से आप पढ़ सकते हैं, poor educational reasons, lack of vocational training, मतलब कि वोकेशनल ट्रेनिंग मतलब कोई काम आपको पता है, जैसे कि मतलब आपको वेल्डिंग का काम आता है या कुछ और कोई काम आता है, तो उसमें हमें ग्राउंड लेवल पर ट्रेनिंग दी नहीं जाती है, तो उससे क्या होता है कि वो, वो जो रीजन्स होती हैं आपके लिए बाउंड हो जाती हैं।
पैट्रियार्कल मेंटालिटी, मतलब लड़कियों का कम पढ़ना, ये सब सोशल रीजन में आता है। अदर रीजन जैसे आपके हो गए poor, ineffective service delivery, result of corruption, भाई समाज में मतलब सिस्टम में करप्शन का होना और फाइनेंशियल इंक्लूजन की कमी होना। जैसे कि पहले तो जनधन अकाउंट खुलना खुलने से पहले लोग कितने फाइनेंशियल इंक्लूजन में कितनी समस्याएँ थी, लोग लोगों के अकाउंट नहीं खोले थे तो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र नहीं हो पाता, तो ये सब समस्याएँ आ रही थी, वो सारी समस्याएँ जो है वो पॉवर्टी में आ रही हैं। तो ये हमारा आज का लेक्चर रहा है। आप बताइएगा, अपने रिव्यूज़ दीजिएगा कैसा रहा आपका ये लेक्चर, और जो भी चीज़ें आपको बताई गई हैं आंसर राइटिंग में उसे थॉरली आप समझिएगा, खुद से आंसर लिखने की प्रैक्टिस कीजिए, जिससे कि आपका answer writing approach better buildup हो पाए। मैं फिर से बताऊंगा आपकी ये हमारे मॉडल आंसर्स हैं, आप इनसे लिए समझ सकते हैं कि आंसर को अप्रोच कैसे किया जाए। आंसर आपको अपने वर्ड्स में लिखना पड़ेगा। कोशिश कीजिए सारे क्वेश्चंस को प्रॉपर तरीके से चैनलाइज करिए, उनके एक हमेशा ब्लूप्रिंट बना के रखिए, समझ के रखिए कि अगर ये क्वेश्चन आता है तो मुझे क्या लिखना होगा, वो क्वेश्चन आता है तो मुझे क्या लिखना होगा। इससे ये बेटर रहेगा कि आपको एग्जाम में बैठ के सोचना नहीं पड़ेगा, और जब एग्जाम में आपको बैठ के सोचना नहीं पड़ेगा तो आपका टाइम सेव होगा, जिससे आप सारे क्वेश्चन अच्छे से अटैम्प्ट कर पाएंगे और आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, जिससे आपका सिलेक्शन होने की प्रोबेबिलिटी जो है वो बढ़ जाएंगी। तो इसी तरीके से हमारा अब नेक्स्ट वीडियो होगा, इसमें हम आगे के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ठीक, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।